नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर एक और नई वीडियो के साथ, जिसमें आज हम सहारा इंडिया के भुगतान के विषय में एक और जानकारी लेकर आए हैं। और यह जानकारी आई है लोकसभा की संसद सदस्य रमा देवी द्वारा सहारा इंडिया के भुगतान के विषय में गृह एवं सहकारिता मंत्री श्री अमित शाह जी को लिखे गए पत्र के बारे में। तो आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिए और वीडियो को आगे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, जिसमें उन्होंने यह पत्र पंद्रह बारह दो हज़ार बाईस को आदरणीय श्री अमित शाह जी को लिखा है, जो कि इस प्रकार से है। आदरणीय श्री अमित शाह जी, मैं आपका ध्यान Sahara India chit fund company द्वारा निवेशकों के भुगतान में देरी की ओर आकृष्ट करना चाहती हूँ। मैं बिहार राज्य से आती हूँ और मेरे संसदीय क्षेत्र के शिवहर, सीतामढ़ी एवं पूर्व चंपारण जिले सहित बिहार के लाखों लोगों ने Sahara India chit fund company की विभिन्न बचत योजनाओं में अपना पैसा जमा कर रखा है, लेकिन मैच्योरिटी की अवधि पूरी होने के बावजूद पिछले कई वर्षों से उनका भुगतान नहीं हो पा रहा है तथा वे अपने मेहनत मजदूरी से जमा किए गए राशि की भुगतान के लिए दर दर भटकने को विवश हो रहे हैं। सहारा इंडिया, रोज वैली जैसी कई ऐसी चिटफंड कंपनियां हैं जिसमें गरीब लोगों का पैसा जमा है, परंतु उनका भुगतान नहीं हो रहा है। सहारा इंडिया का लगभग चौबीस हज़ार करोड़ रुपए सेबी में जमा है, जिसमें माननीय सुप्रीम कोर्ट ने भी वर्ष 2012 में ही सेबी एवं सहारा को जमाकर्ताओं का पैसा लौटाने का आदेश दिया था, लेकिन इस आदेश के लगभग 10 वर्ष बीत जाने के बाद भी निवेशकों का पैसा न तो सहारा इंडिया भुगतान कर रही है और न ही सेबी द्वारा किया जा रहा है। इसमें सरकार के हस्तक्षेप की आवश्यकता है ताकि सेबी में सहारा की जमा राशि में से सरकार की निगरानी में लोगों को भुगतान संभव हो सके। सेबी और सहारा विवाद के कारण सहारा इंडिया में काम करने वाले लाखों लोगों की रोजी रोटी पर भी इसका असर पड़ रहा है। अतः आपसे अनुरोध है कि इस विषय पर गंभीरता से विचार करते हुए सहारा इंडिया में जमा राशि किए गए लोगों को उनके पैसे का भुगतान सुनिश्चित कराने के लिए आवश्यक कार्रवाई की जाए। सादर भवदीय रमा देवी, श्री अमित शाह, माननीय गृह एवं सहकारिता मंत्री, भारत सरकार, नई दिल्ली को यह पत्र लिखा गया है। आप सभी सहारा इंडिया से पीड़ित जमाकर्ताओं के भुगतान के विषय में। वैसे तो कई बार रमा द्वारा सहारा के भुगतान के विषय में लोकसभा में बात रखी जा चुकी है, जिस पर लगभग ना के बराबर ही कोई कार्य हुआ है, जिसके कारण अब उन्होंने इसी विषय को लेकर श्री अमित शाह जी को यह पत्र लिखा है। और अब देखने वाली बात होगी कि देश के गृह एवं सहकारिता मंत्री की तरफ से इस विषय पर क्या जवाब दिया जाएगा, वह भुगतान को लेकर क्या कार्रवाई की जाएगी, जिसके बारे में यदि हमारे पास कोई जानकारी आती है तो उसकी जानकारी भी हमारे चैनल के माध्यम से आप सभी को बताने की कोशिश करेंगे। तो इसके लिए आप बने रहिए हमारे YouTube channel Rohit Yadav group के साथ। और आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं जल्दी एक और नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत।